मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है तीन नवंबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा पॉइंट भी। दोस्तों आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक जरूर देखें। लास्ट में करेन्ट अफेयर्स की क्विज है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। और दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे बनाई गई करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें, इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए यदि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2018 के ब्रांड एम्बेसडर किसे नामित किया गया है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मैरी कॉम को। देखिए दोस्तों बॉक्सर जो मैरी कॉम है 31 अक्टूबर 2018 को महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के दसवें संस्करण के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत 15 नवंबर 2018 से महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के दसवें संस्करण की मेजबानी करेगा। और आपको बता दें 2001 में महिला विश्व चैंपियनशिप की शुरुआत के बाद से भारत ने 2006 में एक बार टूर्नामेंट की मेजबानी की है। ठीक है, तो भारत 15 नवंबर 2018 से महिलाओं की मुख्य विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के दसवें संस्करण की मेजबानी करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात हो रही ब्रांड एम्बेसडर की। देखिए मैं आपको ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड कुछ और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा, तो आप बहुत ध्यान से मेरे साथ नोट करते चलिए। देखिए आपको बता दें सिक्किम राज्य के ब्रांड एम्बेसडर भी हाल ही में बनाया गया ए आर रहमान को। ठीक है, झारखंड राज्य के पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं महेंद्र सिंह धोनी। ठीक है, महेंद्र सिंह धोनी बनाए गए झारखंड राज्य पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर। असम राज्य पर्यटन की ब्रांड एम्बेसडर बनी है प्रियंका चोपड़ा। उत्तराखंड पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर है विराट कोहली। मिजोरम राज्य पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर है जे के जे जे लाल पेखलुआ। और गुजरात पर्यटन ब्रांड के एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन। ठीक है, गुजरात पर्यटन ब्रांड के एम्बेसडर हैं, ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन। उसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर हैं वो है शाहरुख खान। गोवा पर्यटन की ब्रांड एम्बेसडर है प्राची देसाई। हरियाणा पर्यटन की ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर है डॉक्टर नीना मल्होत्रा। ठीक है, और हिमाचल प्रदेश की पर्यटन की ब्रांड एम्बेसडर हैं, इनको बना दिया गया है कंगना रनावत को। ठीक है, इससे पहले प्रीति जिंटा थी लेकिन वर्तमान में कंगना रनावत हैं। अरुणाचल प्रदेश पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर हैं जॉन अब्राहिम। और आंध्र प्रदेश पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर अजय देवगन काजोल। ठीक है, और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा स्वच्छ रेलवे मिशन का ब्रांड एम्बेसडर है बिंदेश्वरी पाठक। ठीक है, स्वच्छ रेलवे मिशन के ब्रांड एम्बेसडर हैं बिंदेश्वरी पाठक। ठीक है, असम राज्य स्पोर्ट्स यानी खेल की ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया हिमा दास को, एथलीट हिमा दास को। ठीक है, और हरियाणा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के ब्रांड के एम्बेसडर हैं साक्षी मलिक। उत्तराखंड के एंटी ड्रग्स कैंपेन के ब्रांड एम्बेसडर संजय दत्त। ठीक है, आपको बता दें कि अभी जो उत्तर वो उत्तर प्रदेश में कुंभ मेला 2019 का होगा उसमें अमिताभ बच्चन ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास की ब्रांड एम्बेसडर है M C Mary Kom. Maharashtra Sanjay Gandhi national park के ब्रांड एम्बेसडर रवीना टंडन।
और अतुल्य भारत के ब्रांड एम्बेसडर हैं नरेंद्र मोदी, ठीक है? अतुल्य भारत के ब्रांड एम्बेसडर हैं नरेंद्र मोदी। स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं काजोल। निर्मल भारत की brand ambassador Vidya Balan. Skill India के ब्रांड एम्बेसडर हैं वरुण धवन और अनुष्का शर्मा, ठीक है? वरुण धवन और अनुष्का शर्मा, ठीक है? तो महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप दो अठारह के ब्रांड एम्बेसडर किसे नामित किया गया है? ये नामित किया गया मैरी कॉम को। और मैंने जो आपको ब्रांड एम्बेसडर बताया है, ये सारे आप नोट जरूर करिएगा, आपके आगामी एग्जाम में ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है। इसी तरह मैं आपको हर क्वेश्चन शेयर करता हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखा करें। वीडियो प्लीज़ पसंद आए तो लाइक जरूर किया करें दोस्तों। टारगेट है आज का बारह हज़ार लाइक्स, तो फटाफट वीडियो लाइक करके मोटिवेट करें, सपोर्ट करें, दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। अगला क्वेश्चन है, 2019 में विश्व कारपोरेट खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? दोस्तों 2019 में विश्व कारपोरेट खेलों की मेजबानी करेगा कतर, ठीक है, यानी ऑप्शन इसका सी राइट हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें, कतर विश्व कारपोरेट गेम 2019 के तेईसवें संस्करण की मेजबानी करेगा। और आयोजकों ने कहा कि यह खेल जगत के नियमों के खेल के माध्यम से अपनी प्रतिस्पर्धा कौशल का प्रदर्शन करने का अवसर प्रदान करेगा। दोस्तों ये पहली बार है जब विश्व कारपोरेट खेल को मध्य पूर्व में आयोजित किया जाएगा और खेलों का आयोजन हर दो साल में होता है। और आपको बता दें कि अंतिम संस्करण पिछले वर्ष अमेरिका में ह्यूस्टन में आयोजित किया गया, ठीक है, इससे पहले ये अमेरिका में आयोजित किया गया था। कतर की बात करें तो कतर की राजधानी क्या है? दोहा, करेंसी है कतरी रियाल। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि अभी जो आगामी और खेल कूद प्रतियोगिताएं हैं उसको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। दोस्तों दोस्तों आपको बता दें दो हज़ार उन्नीस का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा, बारहवां क्रिकेट वर्ल्ड कप ओडीआई हो इंग्लैंड और वेल्स में होगा, ठीक है, इंग्लैंड वेल्स में। तेरहवां विश्व कप जो होगा 2023 का क्रिकेट का वो होगा इंडिया में, ठीक है, बारहवां होगा इंग्लैंड वेल्स में और तेरहवां होगा भारत में। हॉकी की बात करें दोस्तों तो हॉकी का चौदहवां पुरुष हॉकी विश्व कप होगा भुवनेश्वर, ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में भी होगा, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा चौदहवां महिला हॉकी विश्व कप ये लंदन इंग्लैंड में हुआ है। फुटबॉल बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पे होगा? 2022 का कतर दोहा में ही होगा, ठीक है, कतर दोहा में भी होगा ये, तो यहाँ पे आपको याद रखना है। फुटबॉल का बाईसवां फीफा विश्व कप होगा कतर दोहा में, ठीक है। उसके अलावा आपको बता दें कि दो हज़ार बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो होगा दोस्तों 2020 का टोक्यो जापान में होगा। और बत्तीसवां ओलंपिक इसके अलावा बता दें चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक जो है दोस्तों वो 2022 में बीजिंग चाइना में होगा, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। अब और बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बर्मिंघम ब्रिटेन में होगा, ठीक है, राष्ट्रमंडल खेल बर्मिंघम ब्रिटेन में, इससे पहले राष्ट्रमंडल गेम हुआ ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। और अभी हाल ही में जो एशियन गेम्स हुआ है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग शहरों में हुआ है। तो 2019 में विश्व कारपोरेट खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये करेगा कतर। और कतर में फीफा वर्ल्ड कप भी होगा, बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का, ठीक है, कतर में होगा, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है दोहा में। चलिए।
अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग डीआरसी की चौथी वार्ता कहाँ आयोजित की गई? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मुंबई में। देखिए दोस्तों, आपको बता दें नीति आयोग राज्य परिषद के विकास अनुसंधान केंद्र यानी DRC People's Republic of China की चौथी वार्ता मुंबई में आयोजित की गई है और चीनी प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व दोस्तों अध्यक्ष श्री लीवी ने किया है और भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया है नीति आयोग उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार ने। नीति आयोग उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने। और आपको बता दें जुलाई दो हज़ार अठारह में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान जोहान्सबर्ग में चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बैठक के बाद चीन और भारत के बीच ये दूसरा मंत्री स्तरीय वार्ता है। दोस्तों यहाँ पे बात हो नीति आयोग की, तो एन आई टी आई इसका full form National Institution for Transforming India. NITI Aayog के वर्तमान उपाध्यक्ष राजीव कुमार और सीईओ अमिताभ कांत। नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष थे अरविंद पनगड़िया और नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है पदेन अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है, वर्तमान मोदी जी हैं। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को, ठीक है। नीति आयोग की डीआरसी की चौथी वार्ता कहाँ आयोजित की गई? मुंबई में आयोजित की गई। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में। महाराष्ट्र के वर्तमान सीएम है देवेंद्र फडणवीस, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में दक्षिण कोरिया और किस देश के साथ पर्यटन तथा परिवहन क्षेत्र में सहयोग में बढ़ावा संबंधी समझौता ज्ञापन को हस्ताक्षर किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी रूस, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें केंद्रीय मंत्रिमंडल को रूस के साथ 5 अक्टूबर दो हज़ार अठारह को हस्ताक्षर किए गए समझौता ज्ञापन तथा एक सहयोग ज्ञापन पर जानकारी दी गई है और यह बैठक नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में की गई है। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में दक्षिण कोरिया और किस देश के साथ पर्यटन तथा परिवहन के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने संबंधी समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रूस। रूस की बात करें तो रूस की राजधानी क्या है? मॉस्को है। रूस जो राजधानी मॉस्को है मॉस्कोवा नदी के किनारे स्थित है। रूस के वर्तमान प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन। रूस दुनिया का क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे बड़ा देश है। विश्व की सबसे गहरी झील जो दोस्तों बैकाल झील रूस में स्थित है, ठीक है। और जो दुनिया की पहली अंतरिक्ष यात्री थी वेलेंटीना टेरेस्कोवा, वो रूस से ही थी। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, किस बल्लेबाज ने डिसमिसल के मामले में पूर्व दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी मार्क बाउचर को पछाड़कर वनडे इतिहास में तीसरे सबसे सफल विकेट कीपर बन गए हैं? तो बन गए हैं महेंद्र सिंह धोनी। देखो दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी सर्वाधिक डिसमिसल के मामले में पूर्व दक्षिण अफ्रीका खिलाड़ी मार्क बाउचर को पछाड़कर वनडे इतिहास में तीसरे सबसे सफल विकेट कीपर बन गए हैं। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने पूरी तरह भारत में विकसित देश का पहला माइक्रोप्रोसेसर शक्ति बनाया है? उसका राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि आईआईटी मद्रास के जो शोधकर्ता हैं पूरी तरह से भारत में विकसित देश का पहला माइक्रोप्रोसेसर शक्ति बनाया है, जिसे मोबाइल कंप्यूटिंग सिस्टम, रक्षा और परमाणु क्षेत्र में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो उस माइक्रोप्रोसेसर का नाम याद रखिएगा शक्ति। तो किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने पूरी तरह से भारत में विकसित देश का पहला माइक्रोप्रोसेसर शक्ति बनाया है? आईआईटी मद्रास।
अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय कैबिनेट ने किस राज्य में नवनिर्मित झारसुगुड़ा एयरपोर्ट का नाम बदलकर वीर सुरेंद्र साई एयरपोर्ट झारसुगुड़ा करने का फैसला किया है? राइट आंसर इसका ऑप्शन सी ओडिशा। ठीक है, देखिए दोस्तों, केंद्रीय कैबिनेट ने ओडिशा के नवनिर्मित झारसुगुड़ा हवाई अड्डे का नाम बदलकर वीर सुरेंद्र साई एयरपोर्ट झारसुगुड़ा करने का फैसला किया है। और गौरतलब है कि वीर सुरेंद्र साई स्वतंत्रता सेनानी, ठीक है, स्वतंत्रता सेनानी है। ओडिशा की बात करें तो ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है और ओडिशा के वर्तमान सीएम नवीन पटनायक, गवर्नर है गणेशी लाल। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। और आपको बता दें भारत की सबसे बड़ी तटीय झील चिल्का झील है, वो ओडिशा में स्थित है। ये आपको फैक्ट याद रखना है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, भारत का सबसे जो लंबा बांध है दोस्तों वो हीराकुंड बांध ओडिशा में स्थित है महानदी पर। अगला क्वेश्चन, रोहित शर्मा एक नवंबर दो अठारह को तिरुवनंतपुरम में वेस्ट इंडीज के खिलाफ पांचवें मैच के दौरान वनडे इतिहास में सबसे तेज कितने छक्के लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? 200 छक्के, ठीक है, 200 सिक्सेस। देखिए दोस्तों, आपको बता दें रोहित शर्मा ने एक नवंबर दो हज़ार अठारह को तिरुवनंतपुरम में वेस्ट इंडीज के खिलाफ पांचवें मैच के दौरान वनडे इतिहास में सबसे तेज 200 छक्के लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। और रोहित शर्मा ने विंडीज के खिलाफ पांचवें और अंतिम वनडे में अपनी नाबाद तिरसठ रन की पारी में चार छक्के लगाने के दौरान ये उपलब्धि हासिल की है। अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने 30 नवंबर दो हज़ार अठारह को परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम स्वदेश निर्मित अग्नि वन बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक रात्रि परीक्षण किया है? तो किया है इंडिया ने, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, बता दें भारत ने 30 नवंबर दो हज़ार अठारह को परमाणु हथियार ले जाने में स्वदेश निर्मित अग्नि वन बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, रात्रि परीक्षण किया है। और आपको बता दें कि सामरिक बल कमान ने अभियान तैयारियों को मजबूत करने के लिए डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप से मिसाइल का परीक्षण किया है। ठीक है, डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप कहाँ स्थित है? ये ओडिशा में स्थित है, ठीक है, ओडिशा के पास। तो आपको बता दें कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है इंडिया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में आपराधिक मामलों में पारस्परिक कानूनी सहायता पर भारत और किस देश के बीच समझौते को अपनी स्वीकृति दे दी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी मोरक्को। देखिए दोस्तों, आपको बता दें केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आपराधिक मामलों में पारस्परिक कानूनी सहायता पर भारत और मोरक्को के बीच समझौते को अपनी स्वीकृति दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट टीम के किस कप, पूर्व कप्तान को एक नवंबर दो हज़ार अठारह को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? ये किया गया राहुल द्रविड़ को, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान जो राहुल द्रविड़ को एक नवंबर दो हज़ार अठारह को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। और द्रविड़ को हॉल ऑफ फेम जो कैप सुनील गावस्कर द्वारा प्रदान की, ठीक है, hall of fame cap Sunil Gavaskar द्वारा प्रदान की गई है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत और अमेरिका के बीच बौद्धिक संपदा पर पहली वार्ता का आयोजन किस शहर में किया गया? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी नई दिल्ली में। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारत और अमेरिका के बीच बौद्धिक संपदा पर पहली वार्ता का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है और इस वार्ता को अमेरिकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वैश्विक नवोन्मेष नीति केंद्र था भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ द्वारा अमेरिकी भारत व्यापार परिषद के साथ मिलकर लॉन्च किया गया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी नई दिल्ली।
अगला क्वेश्चन, विश्व बैंक द्वारा अक्टूबर दो हज़ार अठारह में जारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत की रैंक क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सेवेंटी सेवन। देखिए दोस्तों, विश्व बैंक की ease of doing business report में भारत ने तेईस स्थानों की ज़बरदस्त छलांग लगाते हुए सतहत्तरवां स्थान हासिल किया है। और विश्व बैंक ने इकतीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को वैश्विक कारोबार सुगमता यानी ease of doing business report जारी की। भारत की यह रैंकिंग अब तक की सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है, ठीक है। और, और इसमें टॉप है न्यूजीलैंड। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों आ, कल का उत्तर जो मैंने लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा, दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी का अनावरण किसने किया है? राइट आंसर था ऑप्शन नरेंद्र मोदी ने। सभी स्टूडेंट ने डिटेल में लिखा था। और मैं स्टैचू ऑफ यूनिटी पर एक विशेष आपके लिए वीडियो बनाया हूँ, उसमें पूरा पूरे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। आपके यहाँ पे आई बटन में क्लिक हुआ है या फिर भी जस्ट यहाँ पे प्ले होगा एंड स्क्रीन में, आप जरूर देखिएगा। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। Ease of doing business index दो हज़ार उन्नीस में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? आप पूरी जानकारी के साथ लिखेंगे इसमें शीर्ष स्थान पर कौन है, अमेरिका का क्या स्थान है, इंडिया का क्या स्थान है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डिटेल के साथ लिखेंगे। दोस्तों ये तो मैं बोल रहा हूँ कि यदि आप स्टैचू ऑफ यूनिटी को वीडियो नहीं देखें, जस्ट यहाँ पे आएगी प्ले होगी स्क्रीन, आप जरूर देख लें, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दे दोस्तों, सपोर्ट करने के लिए टारगेट ग्यारह हज़ार लाइक्स का, फटाफट वीडियो लाइक कर दे, शेयर कर दे दोस्तों के साथ दोस्त। और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी जरूर ऑन करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।